बिहार विधान सभाभवन की सौ वर्ष पूर्ण होने के अवसर पर शताब्दी स्मृति स्तंभ का निर्मान किया गया है। इसका शिला न्यास 21 अक्टूबर 2021 को महा महिम राष्ट्रपती श्री रामनाथ कोविंद के करकमलों से हुआ था। माननिय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के करकमलों से आज इसका अनावरण किया जा रहा है। अतीत में निर्मित स्तंभों की भव्य परंपरा के साथ आधुनिक तकनीकों और समगरियों का समावेश कर इस स्तंभ का डिजाइन तयार किया गया है। भारतिय वास्तोकला और वास्तोशास्त्र के सिध्धनतों का पालन करते हुए स्तंभ को अष्टकों के रूप में डिजाइन किया गया है। स्तंभ की मूल संरचना कॉंक्रीट की है, जिसकी बहारी सतह पर 8 इंच से 18 इंच तक मोटे जैसल मेर सेंट स्टोन का आवरन चड़ाया गया है, जिसका पसन 54,000 किलो ग्राम है. स्तंभ निर्माण में इस्तिमाल किये गए पत्थर एक ही चटान से लिए गए हैं, ताकि रंगों में एक रूपता रहे. स्तंभ की उँचाई 25 फिट है, जिससे 6 भागों में बाटा गया है. 15 फिट उचे और 21 फिट फैलावाले कांसे एवं पीतल से बने व्रिक्ष को इस तंभ के उपरी हिस्से में लगाया गया है, जिसका कुल वजन 2.8 टन है. इस व्रिक्ष की 9 शाखाएं, रज के 9 प्रमंडलों, 38 उप्षाखाएं, 38 जिलों को और विभिन्न आकार के 243 एवं 75 पीतल के पत्ते बिहार विधान मंडल के सदस्यों की संख्या इंगित करते हैं. बिहार विधान सभा भवन के शताबदी वर्ष के आवसर पर, बिहार विधान मंडल की एतिहासिक विरासत की प्रदर्शनी हे तू, और आम जन में जागरूपता बढ़ाने के उद्देश्य से, एक संग्र हाले निर्माण के लिए, रज कैबिनिट के द्वारा, 5 जुलाई दक्षन कोने में 1.03 एकड के भुखंड पर किया जा रहा है। स्मृतियों को भौतिक और डिजिटल रूप में प्रदर्शित किया जाएगा। द्वारा बिहार विधान सभा संग्र हाले और बिहार विधान सभा अतिथी शाला का शिला न्यास किया जा रहा है। विश्व के पहले गणतंत्र की जन्स्थली बिहार की धर्ती पर निर्मित ये शताब्दी स्तंभ एवं संग्रहाले आने वाली पेडियों को बिहार के गौरव शाली तिहास से परिचित कराएंगे। और वर्तमान बिहार की गौरव गाथा की गवाही भी देंगे।